जब हम content optimization की बात करते हैं तो हम नहीं देखा कि हम keyword research करते हैं लेकिन गूगल सिर्फ आपके keywords को ही नहीं देख रहा होता है वो पूरे content को देख रहा होता है इन पूरे content में हमने सिर्फ अपने keywords यूज नहीं करने हैं अच्छी SEO तब होती है जब आप keywords को यूज करते ही हैं जो के prominently हमने density उसकी maintain करनी है लेकिन आप अपने keywords को support करने के लिए कुछ related words भी use करते हैं वो related words basically LSI words कहलाते हैं LSI का मतलब latent semantic index यह basically English की एक return जो है यह algorithm है कि वो जब Google measure करता है आपको वो इस बात को understand करता है कि किस तरह से आपने एक चीज की बात की और उस चीज से दूसरी चीज जूड़ी रिया लोग LSI को यहनि के latent semantic index in words को confuse करते हैं synonyms के साथ synonyms का मतलब different है so for example हमारी mobile store की example में मैं अगर mobile marketplace या मैं mobile store की जगा अगर मैं mobile marketplace लिखूँ तो यह synonyms के तोर पर count हो सकता है तो एक word की जगा दूसरी word जगा ले सकता है लेकिन अगर मैं सिर्फ mobile phones की बात करूँ तो साथ जब आप बात करते है mobile phone की तो Google अतना understand करता है कि अगर आप mobile phones की बात कर रहे है तो उसमें Android की बात भी हो सकती है उसमें iOS की बात भी हो सकती है जब आप iOS की बात कर रहे है तो उसकी company यह नहीं कि Apple की बात भी हो सकती है so ऐसे keywords जो normally जो है वो एक दूसरे के साथ पाए जाते हैं उनको आप latent semantic index words बोलते है और यह important इसलिए है कि Google इस से भी judge करता है कि आपका page किस बारे में है so for example मैं आपको example देता हूँ कि अगर आप बात कर रहे हैं mobile phones की तो जहाँ पर mobile phones की बात हुई वहाँ Android software की बात हुई वहाँ पर iOS की बात भी हो सकती है वहाँ पर Apple mobile phone की बात भी हो सकती है so mobile phone का मतलब यह है कि वह एक certain category से related है और certain category में कुछ words ऐसे हैं जो frequently use होते हैं mobile phone से हट की हम apparel में बात करते हैं गार्मेंट्स में अगर आप देखें जहाँ कुरते की बात हो रही है तो वहाँ पजामे की बात भी हो सकती है so अगर आप सिर्फ कुरता बेच रहे हैं तो जरूरी नहीं है कि आपने पूरे पेश की अपर सिर्फ कुरता ही वर्ड बार्बर यूस करना है आप कुरते के साथ आप गर्मेंट्स लिख सकते हैं आप पजामा लिखेंगे तो वह कुरता पजामा एक सेंस बनेगी गूगल को ये समझने में असानी होगी कि ये कुरता जो बात हो रही है इसमें किस तरह की या किस चीज की बात हो रही है एक और बड़ा कन्फियूजिंग वर्ड है जिसको बोलते हैं जावा जावा अगर आप लिखेंगे तो जावा बेसिकली इंडोनेशिया में एक आईलेंड का नाम भी है जावा एक लेंग्विज भी है जिसको जावा स्किप या जावा दोनों बोलते हैं और फिर जावा कॉफी भी है जो के लोग पीते हैं जावा जब कोई लिखे है तो गूगल कैसे अंडर्षेंड करें कि जावा लोगा ने कौन सा सरच किया है इसी प्राब्लम को सॉल्फ करने के लिए गूगल बाकी वर्ड्स को भी देखता है जब आप जावा लिखेंगे अगर वो आइलेंड की बात हो रही है तो आप टूरिजम भी लिखेंगे जब आप टूरिजम लिखेंगे तो गूगल समझ जएगा कि ये जावा मैसी कली इंडोनेशिया में जो एक जावा आइलेंड है उसकी बात हो रही है लेकिन अगर आप For example, Java के साथ language बात करेंगे, coding की बात करेंगे, programming की बात करेंगे, जो है ना, उनको हम उन पेस्जीज के उपर यूज़ करें. मुझे पता है, अब आप यह पूशेंगे कि LSE Keywords निकालते कैसे हैं, सो मैं आपके लिए उसके लिए भी एक हमने टूल धूड़ा हुआ है, जो मैं चाहूँगा कि अगर आप उसको यूज़ करेंगे, तो आप LSE Keywords उसमें से निकाल सकते हैं, तो इस तरह से LSE Keywords निकलते हैं, इस टूल का नम LSE Graph है, यह एक पेट टूल है, लेकिन यह कुछ फ्री सर्चिस देता है, इसके लावा आप और भी टूल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको लाव डेमो इसी टूल का भी दिखाता हूँ, ताके आपको यह समझ आज़े, किस तरह से आप इस टूल को यूज़ करते हुए, रिलेटिड कीवर्ट यहनि के LSE Keywords निकाल सकते हैं, जैसे कि हम इस स्क्रीन पर देख सकते हैं, कि मैंने LSE Graph की वेबसेट विज़िट की है, आप ये वेबसेट विज़िट कर सकते हैं, LSE Graph.com से, और जब मैं इसके पर जाओंगा, तो मैं यहाँ पर अपना कीवर्ड लिख हूँगा, जो कि मॉबाइल फोन है, आप यहाँ पर जो भी कीवर्ड लिखेंगे, उसके गेंस्ट वो आपको सर्च इस दिखाएगा, कि कौन से रिलेटिट कीवर्ड आप यूज़ कर सकते हैं, इसका मैं वेरिफाइ करने के लिए यहाँ पर क्लिक करूँगा, जब आप इसको वेरिफाइ कर लेंगे, तो आप जहाँ से जिनरेट का बटन प्रस करेंगे, तो वो मॉबाइल फोन के गेंस्ट एक अनलसिस करेगा, और वो आपको बताएगा कि इस वर्ड के साथ, नॉमली और कौन कौन से वर्ड यूज़ हो सकते हैं, जैसे कि आप मेरे स्कीन पर देख सकते हैं, कि अगर मैंने मॉबाइल फोन लिखा, तो वो मुझे पॉसिबिली LSA की वर्ड दिखा रहा है, जिसमें, हाउ टो मेक अ मॉबाइल, सामसंग मॉबाइल, सामसंग फोन, मॉबाइल फोन फोन सेल, चीप मॉबाइल, मतलब डिफरेंट वर्ड जो आलमॉस्ट एक जुसे के साथ यूज होते हैं, वो सब दिखा रहा है, अगर आप सक्रोल करते जाएंगे, तो काफी आपको डिटेल्स में, ये इन्फरमेशन मिल जाएगी, आप कोशिश ये करें, जब आपको पेज़ पे मॉबाइल फोन के गेंश आप्टिमाइस कर रहे हैं वो पेज़ तो उसमें ये वर्ड भी यूज़ करें, जैसे कि आपने देखा कि LSA ग्राफ के जरिये मैंने रिलेटिड वर्ड निकाले, जो कि LSA कीवर्ड के लाते हैं, और मैं अगर अपना पेज मॉबाइल फोन के गेंश आप्टिमाइस करूँगा, तो मैं चाहूँगा कि मैं इन कीवर्ड को भी यूज़ करूँ, ताकि गूगल को ये अंडर्सेंडिंग हो जाए, कि अगर मैं मॉबाइल फोन की बात कर रहा हूँ, तो मैं मॉबाइल फोन से रिलेटिड और भी वर्ड उस पर यूज़ कर रहा हूँ, ये नेचल भीर्ड में भी ऐसा ही होता है, और गूगल भी यही चाहता है, कि अगर आप इसको बिल्कुल नेचल वे में आप्टिमाजेशन करें, तो वो भी आपको पसंद करेगा, वो भी आपको पिनलाइज या पनल्टी नहीं डालेगा, क्योंकि उसको यह लगता है, कि अगर आप ज़्यादा जोर लगाएंगे, अगर आप जबरसी करेंगे, कॉंटेंट में कीवर्ड डालने की, तो हो सकता है, कि वो आपको पसंद ना करें, और वो आपको पिनलाइज करें, यह नहीं कि आपकी रैंकिंग ड्राप कर दें, तो आपने भी ध्यान डखना है, कि जब आप कोई भी खीवर्ड यूज करें, उसके आप LSEE वर्ड भी निकाल लें, कोई भी आप फ्री टूल यूज कर सकते हैं, और उस तरह से आप LSEE वर्ड यूज करके, अपने पेज में उसको उसी तरह से आप्टिमाईज कर सकते हैं,